दोस्तों, रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर आज हमने देखा है पॉजिटिव क्लोजिंग और इसके पीछे वजह है लगातार मिलने वाले ऑर्डर। कंपनी का बिजनेस तेजी से ग्रो कर रहा है और आप देख ही सकते हो कि रेल विकास निगम लिमिटेड में बहुत सारी बातें पॉजिटिव है। यहाँ पे कुछ अगर कमी है तो उसको भी समझने की कोशिश करेंगे और प्राइस तो बहुत ज़्यादा बढ़ी है, लेकिन क्या वाकई में इस प्राइस से भी ऊपर जाने की संभावना है? क्या ऐसा ही रिटर्न फिर मिल सकता है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है, वंदे भारत के बाद अब नमो भारत भी आ चुकी है और क्या-क्या है इसमें अलग वंदे भारत से उसको समझने की कोशिश करेंगे और इससे इन रेलवे के कंपनियों को क्या फ़ायदा होने वाला उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। irfc में आज थोड़ी सी गिरावट थी, लेकिन आप देख सकते हो कि स्टॉक बहुत मजबूत है। कंपनी ने वन लाख करोड़ के मार्केट कैप को टच किया है। ऐसे में आप समझ सकते हो कि आने वाले समय एमएफआई के लिस्ट में यह शामिल होगा और कंपनी लार्ज कैप बन सकती है। तो क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? क्या लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके इस समय रेलवे में खरीदारी का ये सही मौका है? जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब यहाँ पे आज बाजार के लिए जो सबसे अच्छी खबर निकल कर आई है कि आज एफआई ने फिर से पॉजिटिव खरीदारी की है। आज एफआई ने 13,645 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया है, सामने 13,189 करोड़ की बिकवाली की है। तो उनका जो खरीदारी का आंकड़ा है वो 456 करोड़ पॉजिटिव है। भले ही अमाउंट छोटा है लेकिन पॉजिटिव है, ये काफ़ी अच्छी बात है। अब धीरे धीरे करके देखें तो इससे पहले 17 तारीख को भी उन्होंने पॉजिटिव खरीदारी की थी, 13 अक्टूबर को पॉजिटिव खरीदारी थी, 9 अक्टूबर को पॉजिटिव खरीदारी थी। तो ये आंकड़े इशारा करें कि बाजार में एफआई फिर से लौट के आने लगा है, क्योंकि हमने देखा था सितंबर महीने में पूरी तरह से देखें तो वो भी बाजार से नदारद थे, उन्होंने खरीदारी नहीं की। अभी फिलहाल देख सकते हो कि thirteen thousand four hundred eleven crore का उन्होंने माल बेचा इस महीने, लेकिन आने वाले समय वो खरीदार बन सकते हैं। अब बाजार में एक अच्छी खबर ये भी है कि आज डीआई भी साथ दिए बाजार का, बड़ी खरीदारी तो नहीं हुई लेकिन पॉजिटिव आंकड़ा जरूर है। आज डीआई ने 6,870 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 6,862 करोड़ की बिकवाली की, तो खरीदारी का आंकड़ा उनका 8.53 करोड़ का है। बहुत ही छोटा अमाउंट है लेकिन फिर भी आज दोनों खरीदार बने। वैसे इस महीने में उन्होंने 11,883 करोड़ का माल खरीद लिया। तो अच्छी बात रही बाजार के लिए, भले ही बाजार में गिरावट हुई लेकिन आज एफ I D I दोनों ही बाजार में बायर थे। रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक की शुरुआत 167 पर हुई, पॉजिटिव शुरुआत हुई क्योंकि कल की क्लोजिंग 166 के आसपास थी। इंट्राडे में 172 का जबरदस्त हाई भी बना और इसके पीछे वजह मिलने वाले दो बड़े ऑर्डर, लेकिन बाजार की गिरावट की वजह से स्टॉक भी नीचे आया और 166 का इसने लो बनाया, यानी लगभग फ्लैट हुआ। उसके बाद में आप देखें तो 168 के क्लोजिंग के साथ में इसने क्लोजिंग दी है 0.87% की तेजी के साथ, लगभग 1% की तेजी देखने को मिली। अब यहाँ पे देख सकते हो कि इस तेजी के पीछे वजह बनी कि इनको दो बड़े ऑर्डर मिले। देख सकते हो कि एक ऑर्डर इनको वेस्टर्न रेलवे की तरफ से 175 करोड़ का ऑर्डर मिला है, जिसको आने वाले अगले 24 महीने महीनों के अंदर पूरा कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना है। दूसरा ऑर्डर मिला वो है 246 करोड़ का और ये भी 24 महीनों में ही कंप्लीट करके देना है। तो एक के बाद एक लगातार काफ़ी बड़े ऑर्डर मिल रहे हैं। इससे पहले देखें तो 7 अक्टूबर को महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन की तरफ से भी इनको 256 करोड़ का ऑर्डर मिला था और उसी दिन महाराष्ट्र मेट्रो की तरफ से 395 करोड़ का एक ऑर्डर इनको और मिला था। इसके बाद 11 अक्टूबर को कंपनी को एक साल के लिए नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे की तरफ से भी 29 करोड़ का ऑर्डर मिला। लगातार बहुत सारे ऑर्डर मिल रहे। स्टॉक ने पिछले एक साल में देखो 350 परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया लोगों को और देख सकते हो तीन साल की बात करो 800 परसेंट का मल्टी बैग रिटर्न दिया है। ये स्टॉक लोगों के लिए संजीवनी साबित हुआ, लोगों को इसने मालामाल कर दिया। अब इस स्टॉक को एनालिस करें तो यहाँ पे इसके पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट को देख लेते हैं एक बार। तो जो पहला पॉजिटिव पॉइंट है वो है एनुअल रिवेन्यू, जिसमें 5.43 परसेंट की शानदार वृद्धि देखने को मिल रही है, जो 21,278 करोड़ के आसपास रहा है। तो ये काफ़ी शानदार रहा है। सेकंड इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है वो है क्वार्टरली रिवेन्यू, जिसमें 20.06 परसेंट की शानदार वृद्धि देखने को मिली है, जो ईयर टू ईयर के हिसाब से 5,853 करोड़ के आसपास रहा है। तो ये भी इसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है। तीसरा जो पॉजिटिव पॉइंट है और वो है एनुअल नेट प्रॉफिट, जिसमें 20.11 परसेंट की ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिल रही है, जो देख सकते हो कि 1420 करोड़ के आसपास रहा है। तो ये तीसरा पॉइंट है जो पॉजिटिव बना है इसके लिए। चौथा एक और पॉइंट पॉजिटिव और वो है क्वार्टरली नेट प्रॉफिट, जिसमें 15.19 परसेंट की ज़बरदस्त वृद्धि देखने को मिल रही है, जो 342 करोड़ के आसपास रहा है ईयर टू ईयर के हिसाब से। अगला और पॉइंट पॉजिटिव और वो है स्टॉक प्राइस, जिसमें 370.63 परसेंट की ज़बरदस्त जंप देखने को मिली है। अब इस सेक्टर का जो रिटर्न देखें तो 316 परसेंट के आसपास है, उस हिसाब से देखें तो ये भी पॉजिटिव पॉइंट निकल के आ रहा है। अगला एक और पॉइंट पॉजिटिव और वो है प्राइस टू अर्निंग रेशियो, यानी पी रेशियो इसका 23.93 का है। तो इस सेक्टर के पी से काफ़ी लो नीचे है, जो सेक्टर का पी है वो 52.17 के आसपास है, तो ये भी इसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट निकल के आ रहा है। अगला एक और पॉजिटिव पॉइंट और वो है डेट टू इक्विटी रेशियो, जो 0.87 है, तो लेस देन वन परसेंट है, तो ये भी समझ सकते हो कि इसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट निकल के आ रहा है। अगला पॉइंट न्यूट्रल बना और वो है इसका आर ओ यानी रिटर्न ऑन इक्विटी, जो देख लो कि 19.39 परसेंट के आसपास है, जो उस रेंज के अंदर है, नॉर्मल रेंज के अंदर है, 10 से लेकर 20 परसेंट के आसपास रहना चाहिए, तो बिल्कुल 20 परसेंट से अंदर है, तो ये इसके लिए एक न्यूट्रल पॉइंट बन रहा है। अगला पॉइंट म्यूचुअल फंड की होल्डिंग, और वो भी पॉजिटिव बन रहा है, क्योंकि म्यूचुअल फंड की होल्डिंग बढ़ी है, पॉइंट जीरो फोर परसेंट थी, जो लास्ट क्वार्टर से आगे बढ़ के पॉइंट वन थ्री परसेंट तक आ गई है। एक पॉइंट जरूर निगेटिव और वो है प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है, five point three six percent decrease हुई है। तो ये तो ओ एफ एस के माध्यम से सरकार को होल्डिंग कम करनी थी, उन्होंने रिलीज कर दी है, तो इसको एक तरह से देखें तो ये भी हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट ही है।
अगला पॉइंट पॉजिटिव और वो है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो जो 3.86 है, हायर देन 1.5 है, तो ये भी इसके लिए पॉजिटिव पॉइंट निकल के आ रहा है। एक और पॉजिटिव पॉइंट और वो है प्रमोटर के कोई भी शेयर गिरवी नहीं है, सारे के सारे शेयर प्रमोटर के पास है, सरकार के पास है, ये भी पॉजिटिव पॉइंट है। तो इसमें देख सकते हो कि सारे के सारे पॉइंट जो है पॉजिटिव और वो काफ़ी ज़्यादा है। आप ये देख ही सकते हो कि करीब 9 पॉइंट पॉजिटिव है, एक पॉइंट न्यूट्रल है और एक पॉइंट निगेटिव है, जिसको हम पॉजिटिव ही समझेंगे। कुल मिला के इसकी सेहत बहुत अच्छी है। ऐसे में अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो निवेश कर सकते हैं। rvnl आने वाले समय में जो रिटर्न दिया उससे भी शानदार रिटर्न देने की काबिलियत रखता है। चलते हम irfc की तरफ। स्टॉक की क्लोजिंग 77.05 पर ही, जहाँ पे 0.71% की गिरावट देखने को मिली, लेकिन इसके बीच में इसने काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है। स्टॉक ने इंट्राडे में 79 का हाई भी बनाया, लेकिन ऊपर के लेवल से बाजार की गिरावट की वजह से कुछ नरमी बनी और इस वजह से मामूली सी गिरावट हुई है। अब इसके बीच में एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। हमारे पीएम नरेंद्र मोदी ने एक नई रेलवे को लॉन्च कर दिया है। अब ये नमो भारत नई रेलवे होगी। इससे पहले वंदे भारत थी, अब नमो, ये भारत के नाम से नई रेलवे ये रैपिड ट्रेन को मंजूरी मिल चुकी है। तो देख सकते हो कि साइदाबाद से ये रैपिड ट्रेन शुरू होगी। फर्स्ट फेज़ का इसका उद्घाटन, उद्घाटन हो चुका है, इसको हरी झंडी दे दी गई है। इस ट्रेन को अब नमो भारत के नाम से जाना जाएगा और देख सकते हो कि यह लोगों के लिए बहुत अनुकूल सफ़र करेगी। लोगों का जो सफ़र है वो काफ़ी कम समय पूरा होगा। तो इस आज इससे इसकी देखो ऑफिशियल शुरुआत हुई है और 21 अक्टूबर से आम यात्री भी इस ट्रेन से सफ़र कर पाएंगे। और पहला जो फेस है इसमें 17 किलोमीटर लंबा प्रायोरिटी सेक्शन में जो साइदाबाद से दुबई के बीच में ये ट्रेन शुरू होगी। तो ये लंबा सफ़र है, लेकिन इसमें 17 किलोमीटर का सफ़र पूरी तरह से तय हो चुका है और ये 17 किलोमीटर के ट्रैक के ऊपर भी ये ट्रेन शुरू नहीं होगी शुरू। और इसके बीच में 5 स्टेशन होंगे। तो ये इसको मार्च 2019 में इसकी, अ, नींव रखी गई थी और आप देख लो कि जल्द ही, यानी आप देखें तो 3 साल के पीरियड में ये पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। वैसे ये पूरा जो नेटवर्क है इसका 82 किलोमीटर का है और इसके बीच में करीब 25 स्टेशन होंगे। गाजियाबाद और मुरादाबाद और मोदीनगर से गुजरते हुए एक घंटे से ये कम समय दिल्ली को मेरठ से जोड़ देगा। और इस ट्रेन का जो फर्स्ट फेज़ का उद्घाटन हो चुका है। ये देख सकते हो जो 5 स्टेशन है उसमें साइदाबाद, गाजियाबाद, दुलदर, दुबई और दुबई डिपो शामिल है। और आप ये समझ ही सकते हो कि इसकी जो स्पीड होगी वो ज़बरदस्त है, यानी 180 किलोमीटर प्रति हर्ष के हिसाब से इसकी स्पीड होगी। इस रैपिड एक्सप्रेस ट्रेन में 6 डिब्बे हैं और लगभग इसमें 1700 यात्री सफ़र कर पाएंगे। और देख सकते हो कि इसमें स्टैंडर्ड कोच में 72 सीटें होगी और प्रीमियम कोच में 62 सीटें होगी। और देख सकते हो कि प्रीमियम कोच में इसमें काफ़ी शानदार फैसिलिटी होगी, जैसे मैगजीन होल्डर होंगे, और भी बहुत सारी सुविधा दी जाएगी। जैसे देख सकते हो वंदे भारत जैसी फैसिलिटी इसमें भी दी, दी जाएगी। तो और इसको आने वाले समय में देखें तो इसको अलग-अलग राज्यों से जोड़ा जाएगा, जिसमें आप देखते हो कि दिल्ली को हरियाणा, राजस्थान से कनेक्ट किया जाएगा। इसकी सबसे बड़ी खासियत इसकी जो आवाज़ है वो हवाई जहाज़ से भी कम है। आप समझ सकते हो कि नए भारत की ये नई शुरुआत है।
और आने वाले समय में ये बहुत बड़ी तरह से एक गेम चेंजर साबित होगी इस रेलवे के सेक्टर के लिए। तो बहुत ही शानदार ये एक नया सफ़र शुरू होने वाला है। तो नमो भारत के नाम से वंदे भारत के बाद जो आने वाले समय रेलवे सेक्टर के लिए एक बहुत सारी संभावना लेकर आए और सरकार जिस तरह से एक के बाद एक इस पे अनाउंसमेंट कर रही है, वो साबित कर रही है कि आने वाले समय में रेलवे के शेयरों में शानदार तेजी आ सकती है। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके आप इस समय रेलवे के शेयरों में निवेश करें, रेलवे के शेयर आने वाले समय आपको मालामाल कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़ा ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.